राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में सुप्रीम कोर्ट के उन पाँच जजों को भी आमंत्रित किया गया है जिन्होंने साल 2019 में राम जन्मभूमि पर ऐतिहासिक फैसला दिया था। क्या आप लोग जानते हैं कि अयोध्या पर फैसला देने वाले जो पाँच जज थे वो अब कहाँ हैं और वो अभी आज की कंडीशन में क्या कर रहे हैं और उनके पास कौन सा पद है, यानी जो पाँच न्यायाधीश हैं उनके पास कौन-कौन से पद हैं? क्या आपको पता है कि अयोध्या पर फैसला देने वाले पांचों जज इन दिनों क्या कर रहे हैं? 2019 में हिंदू पक्ष के हक में राम जन्मभूमि विवाद का फैसला देने वाले पांचों जजों में से चार रिटायर हो चुके हैं, जबकि एक जज अभी भी सुप्रीम कोर्ट में है। साल 2019 में जब सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला सुनाया था, उस वक्त जस्टिस रंजन गोगोई देश के मुख्य न्यायाधीश हुआ करते थे। वह भी बेंच का हिस्सा थे। साल 2019 में वह रिटायर हुए। सेवानिवृत्ति के चार महीने बाद ही तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें राज्यसभा के लिए मनोनीत कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों की संविधान पीठ के जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े भी शामिल थे। रंजन गोगोई के रिटायरमेंट के बाद बोबड़े देश के मुख्य न्यायाधीश बने। 23 अप्रैल 2021 को रिटायरमेंट के बाद वह महाराष्ट्र नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के चांसलर बने। अभी भी इस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर एमेरिट्स में उनका नाम शामिल है। जस्टिस अशोक भूषण ये भी अयोध्या पर फैसला देने वाले पाँच जजों की पीठ में शामिल थे। जुलाई 2021 में वह सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हुए। उसके बाद केंद्र सरकार ने उन्हें राष्ट्रीय कानून या एक राष्ट्रीय कंपनी कानून अपीलीय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष बना दिया। अयोध्या पर फैसला देने वाली संविधान पीठ में जस्टिस एस अब्दुल नज़ीर भी शामिल थे। वह जनवरी 2023 में सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हुए। इसके ठीक एक महीने बाद ही उन्हें आंध्र प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त कर दिया गया था। हालाँकि उनकी नियुक्ति पर खासा विवाद हुआ और सियासी हंगामा मचा। जस्टिस धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ जो अयोध्या का फैसला देने वाले जो सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ थी उसका हिस्सा थे। फिलहाल वह उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं और नवंबर 2024 तक इस पद पर बने रहेंगे।
राम मंदिर के पक्ष में फैसला देने वाले जजों के विषय में हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया है कि इन पांच जजों के इस फैसले के बाद कौन सा पद दिया गया, वर्तमान में वो क्या कर रहे हैं और कहाँ पर हैं। भगवान श्री राम का प्रसाद इन पांचों जजों को भी मिल चुका है। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप हमें कमेंट्स करके बताइएगा। कमेंट्स के साथ साथ लाइक करिए, शेयर करिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।